हाँ है से वाजु को सटू आप जाने वापट आप जाने वाले कोईली कछार गड़ का स्वरू काची कोपा लोह अध्यू मैंने का वीडियो पहले बना दिया है और अपने चैनल पर अपलोड penser कर दिया है आप जा के वहाँ पर से देख भी सकते हैं लेकिन वहाँ पर डिटेल से नहीं बताया गया है इसलिए डिटेल से बताने के लिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं कोईली कचारगर महाराष्टर राज्य के भंडारा जीले के साले कसर तस्सील में बंबई हावडा रेलवे लाइन पर जो पैसेंजर गाडियों का दर्रे कसा नामक रेलवे इस्टेशन है उसके पस्चीन दिशा में तीन किलोमीटर दूरी परिस्थित है दर्रे कसा रेलवे इस्टेशन के पास ही धन्ने गाव नामक गाव है वहाँ से कोईली कचारगड दृष्टी गोचर होता है यू अकार के परवसेली के मद्ध में एक बहुत बड़ा प्राक्रितिक गुफा है जिसे काची कोपा लोहगड कहा जाता है गुफा का छेत्र फल करीब 200 बाई 100 का है ये फीट में है और उंचाई 50 फीट है इसके अंदर डाएं बाजू में एक जल कुंड है जहां 12 महिने पानी भरा रहता है उसको भी दिखा चुका हूँ कुंड के उपरी भाग में करीब 20 फीट व्यास माला एक जरोखा है जहां से सुरज के कीरन दोपाहर के वक्त कुंड के पानी में प्रवेश करते हैं और ऐसी जरोखा से गुफा के अंदर सुद्ध हवा खेलते रहती है कुंड के पास ही बहुत बड़ा खंदक है गहराई है जिसकी गहराई के बारे में ऐसा बताया जाता है कि एक चार पाई की रस्सी भी उसके गहराई को नापने के लिए कम जाती है प्रवेश द्वार का आकार 30 फिट बाई 15 का है प्राचिन काल में वह बहुत ही छोटा था जहां से मात्र जुखकर ही प्रवेश किया जाता था किन्तु कली कंकाली के बच्चों को मुक्त करते समय उसे खोदा गया और उसका आकार थोड़ा बड़ा हो गया तत पस्चात विगत हजारों वर्षों से हवा पानी और धूप के प्रभाव से भूश खलन होकर वह बड़ा हो गया उस गुफ़ा में किसी को भी बंद कर उपर के जरोके से खाने पीने के चीजों की पूर्ति की जाये तो वहां कोई भी अच्छी तरह कई दिनों तक जिंदा रह सकता है ऐसा है हमारा कोईली कचारगर सादर सेवा जोहर सगजन अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजे कि आपके लाइक से में प्रेर न मिलता है अगर इस वीडियो को अपने मित्र सगा और पजिवार के साथ सेयर जरूर करें जो अभी तक कचारगर नहीं गए हुए और चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथी बेल आइकन बटन को दबा दीजिए तक हमारे नेक्स्ट वीडियो को नाटिक्टिकेशन और था सूचना आपको जल्द है जल्द मिल पाए सेवा जोहाँ पुरू जोहाँ गुतुन जोहाँ चैनल